एक फैक्टर और जिस पर बाजार की नज़र है, इसराइल ईरान तो ऑफकोर्स रेडार पर है ही, इलेक्शंस भी हैं, कल से फर्स्ट फेज ऑफ इलेक्शन शुरू भी हो रहा है, बट उसके साथ साथ अमेरिका में rate cut होंगे नहीं होंगे, कब होंगे, कितनी देरी से होंगे, जून की भी अब संभावना कम हो रही है। आइए इस पर कुछ दिग्गज ब्रोकरेजेस का क्या कहना है, ये रिपोर्ट लेकर आए हैं वरुण। वरुण बताइए, अब क्या नई एक्सपेक्टेशंस हो रही है अमेरिका में rate cut को लेकर?
देखिए दीप, उम्मीद तो लगातार टलते जा रही है और इनफैक्ट मैं आपको एक बात बताता हूँ, हमने जब RBI का पोल बनाया था तब हमारे जो पोल पार्टिसिपेंट्स हैं उन्होंने भी कहा था कि अक्टूबर के पहले rate cut नहीं होने वाला है और अब दिग्गज ब्रोकरेज हाउसेज जो है उनका भी ये कहना शुरू हो गया है कि शायद आपको अक्टूबर या फिर दिसंबर या उसके बाद rate cut देखने मिले, वो भी फेड के तरफ से। कुछ लोग तो मान रहे हैं कि RBI rate cut करेगा ही नहीं। अब सीएलएसए की रिपोर्ट सबसे पहले बताता हूँ। इनका कहना है कि RBI के तरफ से rate cut जो इनका पहला अनुमान अगस्त का था, अब इन्होंने बढ़ा के उसको अक्टूबर का कर दिया है। फेड के तरफ से जो rate cut है वो पहले मान रहे थे कि सितंबर में होगा, अब ये वो कह रहे हैं कि सितंबर नहीं शायद नवंबर में आपको rate cuts देखने मिलेंगे। जाहिर सी बात है फेड की सबसे बड़ी चिंता जो है वो सीपीआई है, जब तक वो काबू में नहीं आता तब तक ये नहीं करेंगे। RBI भी rate cut के लिए तैयार नहीं है, बेसिकली इनको अपने रुपए को भी संभालना है, वो भी एक चीज़ है जिसके ऊपर ये फोकस करेंगे। बोफा ये तो कह रहे हैं कि यहाँ से शायद आपको फेड की तरफ से केवल चार rate cuts देखने मिलेंगे, हो सकता है वो अगले साल हो कुछ। आ, इनका एक अनुमान तो ये भी है कि शायद 2026 में आपको दो rate cut देखने मिलेंगे, यानी कि और इस साल ये कह रहे हैं कि दिसंबर के पहले rate cut नहीं होने वाला, तो दिसंबर में शुरू होगा rate cut, यानी कि शायद दिसंबर में अभी अगले साल फिर देखने मिलेगा और 2026 में दो rate cut होंगे। मॉर्गन स्टैनली कह रहा है कि इस साल तीन rate cut होंगे। अब देखिए तीन ये कह रहे हैं, पहले बोल रहे थे कि चार rate cut होंगे, अब ये कह रहे हैं कि केवल तीन rate cut फेड की तरफ से आपको देखने मिलेंगे। पहले कह रहे थे कि जून के आसपास शायद rate cut देखने मिलेगा, अब ये कह रहे हैं कि जुलाई में rate cut होगा, सितंबर में फिर फेड पॉज लेगा और उसके बाद शायद आपको और rate cuts जो है वो देखने मिल सकते हैं। हालांकि ये कह रहे हैं कि RBI के तरफ से शायद आपको प्रोलॉन्ग rate cuts नहीं देखने मिलेंगे और इन्हीं लेवल्स पे रेट शायद हो सकता है कि 2024 और 2025 में भी रहे। तो rate cuts की जो उम्मीद थी वो लगातार पॉलिसी टू पॉलिसी आगे बढ़ते जा रही है और इसका बड़ा कारण बढ़ता इन्फ्लेशन और अच्छी ग्रोथ rates है। RBI को तो रुपए की भी चिंता है, लेकिन हाँ rate cuts शायद आपको उस लंबे समय तक अब देखने नहीं मिलेंगे, ये रिपोर्ट्स तो यही कह रही है।
तो उस स्तर पर रेट बने रहेंगे तो एक जो बाजार में आशा बनी हुई थी rate cuts की अनिल जी, वो भी अब कम हो गई है।
तो दोनों ही मॉर्गन स्टैनली और बोफा दोनों ही इसी मत में है कि रेट जल्द कटने वाले नहीं।
हाँ अनिल जी, वो पहले जो बोल रहे थे कि जून में हो जाएगा, अब वो थोड़े थोड़े आगे आगे बढ़ते जा रहे हैं।
तो जो जून में इन्होंने बोला था पहले, उसमें साल भी बताया था?
हाँ नहीं, बताया था अनिल जी, इसी साल जून।
हर साल आता है जून तो। अच्छा इसी साल फिर ठीक है। नहीं नहीं आपने गलती से नहीं सुना हो बराबर साल कौन सा बोला हो तो मैं कंफर्म कर लूँगा। मतलब ये बोला ना इसी साल जून।
वो अनिल जी ये लोग भी बहुत स्मार्ट है, आजकल पीछे लिखना छोड़ दिया इन्होंने 2024, 25,
हम्म?
हम्म,
अच्छा
वो बोलते हैं, हमने इंटरव्यू में बोला तो इसी साल। <laughs>
अच्छा इसी साल, फिर आपने अगर सुना तो इसी साल। नहीं तो आजकल क्या होता है कि भाई जून तो है, मतलब मैंने ये थोड़ी बोला साल कौन सा।
एग्जैक्टली <laughs> होगा होगा जून में होगा, 25 भी हो 26 भी हो, क्या पता।
हाँ है ना, फिर होगा जून में होगा, कौन से जून में होगा। चलिए, तो ये है ब्याज दरों में कटौती की उम्मीद धराशायी होती अमेरिका में, और अमेरिका में कमजोरी की बड़ी वजह भी। लेकिन आज तो दीप Nifty में गजब की सप्लाई आ रही है, मतलब खतरनाक वाली, और बाईस हज़ार के वो तोड़ने के बाद एक भी बार वापस बाईस हज़ार के ऊपर आने की कोशिश भी नहीं कर रहा है।
कुछ तो फैक्टर्स है सर, बिल्कुल।
मतलब गंदी क्लोजिंग देने को तैयार है आज Nifty वीकली एक्सपायरी के दिन, ये एकदम साफ दिख रहा है।
और अब मिड का और मिड और स्मॉल कैप्स में भी सेलिंग आई है सर। ये जो होल्ड आउट कर रही थी ना स्पेस, अब ये आपके लिए नेगेटिव हो गई और अच्छी खासी सेलिंग हो गई है। एक परसेंट ऊपर था आपका at one point small cap index, अब आपका आधा परसेंट नीचे हो गया ये इंडेक्स। तो बता रहा है कि कितनी तेज यहाँ पर आपको सेलिंग प्रेशर होते हुए दिखा और किस तरह का ये टर्न अराउंड आया है।